दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहले खबर, बिहार के सैंतीस हजार छात्र छात्राओं के खाते में जाएंगे 20 करोड़ रुपए, शिक्षा विभाग ने जारी किया फंड। जी हां, बिहार के सैंतीस हजार से अधिक छात्र छात्राओं के खाते में जल्द ही करोड़ों रुपए की राशि ट्रांसफर होने वाली है। इन छात्र छात्राओं को सरकार छात्रवृत्ति योजना के तहत रुपये देने वाली है। इसके लिए फंड जारी कर दिया गया है। उम्मीद है कि जल्द ही सभी छात्रों के बैंक खाते में यह राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी। इस राशि से छात्रों को आगे की पढ़ाई में काफी सहूलियत होगी। इससे कुछ दिनों पहले राज्य सरकार ने अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए छात्रवृत्ति की राशि जारी कर दी थी। अगली बड़ी खबर, बिहार मद्य निषेध सिपाही भर्ती लिखित परीक्षा की डेट घोषित, एडमिट कार्ड जारी। जी हां, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में सिपाही के पद पर बहाली के लिए 27 फरवरी को लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। केंद्रीय चयन परिषद ने इसकी घोषणा की है। मद्य निषेध सिपाही के तीन सौ पैंसठ पदों के लिए गुरुवार को दो लाख सतहत्तर हजार दो सौ अट्ठासी अभ्यर्थियों को ई प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। चयन परिषद के मुताबिक मद्य निषेध सिपाही के तीन सौ पैंसठ पदों की बहाली होनी है। लिखित परीक्षा का आयोजन 27 फरवरी को किया जाएगा। इसके लिए राज्य के 38 जिलों में 741 केंद्र बनाए गए हैं। 10 फरवरी यानी आज से परिषद की वेबसाइट से अभ्यर्थी अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार ने जारी किया अल्टीमेटम, दो राशन कार्ड रखने वाले हो जाए सावधान, नहीं मिलेगा राशन। जी हाँ, राशन के लिए दो या उससे अधिक राशन कार्ड धारकों को अब कार्रवाई होगी। बिहार सरकार ने अब अल्टीमेटम दे दिया है। दो या उससे अधिक प्रदेशों का राशन कार्ड बनवाकर राशन लेने वाले उपभोक्ताओं को प्रशासनिक स्तर पर हफ्ते भर की मोहलत दी गई है। इस अवधि में उपभोक्ताओं को अन्य राज्यों की उपभोक्ता सूची से अपना नाम कटवा कर इसका साक्ष्य उपलब्ध कराना होगा। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो यह मान लिया जाएगा कि उन्हें बिहार में जन वितरण प्रणाली व्यवस्था का लाभ नहीं लेना है। इसके साथ ही संबंधित उपभोक्ताओं का राशन कार्ड रद्द कर दिया जाएगा, फिर उन्हें राशन नहीं मिल पाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के दिव्यांग छात्रों को मिलेगा यूनिक आईडी कार्ड, आज से हर जिले में लगेगा कैंप। जी हाँ, राज्य भर के स्कूलों में पढ़ने वाले सभी दिव्यांग विद्यार्थियों का यूनिक आईडी कार्ड बनेगा। अब हर दिव्यांग की पहचान एक नंबर से होगी। कार्ड बनाने के लिए जिलावार शिविर आज से लगेगा। यू डायस रिपोर्ट के अनुसार राज्य के तिरानवे हजार चार सौ उनसठ स्कूलों में एक लाख इकचालीस हजार तीन सौ चौदह दिव्यांग बच्चे स्कूल में नामांकित है। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के अनुसार सभी तरह के दिव्यांग छात्रों का यह कार्ड बनाया जाएगा। आपको बता दें कि अभी तक दिव्यांग छात्रों को दिव्यांगता प्रमाण पत्र दिया जाता था, इसकी वैधता पाँच साल तक होती थी। इसके बाद फिर प्रमाण पत्र बनवाना होता था, लेकिन अब यूनिक आईडी कार्ड की वैधता जीवन भर रहेगी। दिव्यांग छात्रों को यूनिक आईडी कार्ड मिल जाने के बाद केंद्र या राज्य सरकार की योजनाओं का लाभ मिलने में आसानी होगी। बिहार में कोरोना का कहर थमा नहीं, दो सौ इक्यासी नए संक्रमित मिले, एक मरीज की मौत। जी हाँ, बिहार में दो सौ इक्यासी नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान पिछले 24 घंटे के दौरान हुई है। इस दौरान राज्य में एक संक्रमित मरीज की मौत भी हो गई है। राज्य में वर्तमान में कोरोना के 1815 सक्रिय मरीज इलाजरत है। वहीं राज्य में 7 फरवरी को 235, 8 फरवरी को दो सौ तिहत्तर नए संक्रमित मिले थे। वहीं स्वास्थ्य विभाग के अनुसार चार जिलों जहानाबाद, लखीसराय, मुंगेर व शेखपुरा में नए संक्रमित नहीं मिले हैं। वहीं पटना में सर्वाधिक उनहत्तर नए संक्रमितों की पहचान हुई है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड की वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 17 फरवरी से कोरोना गाइडलाइन का करना होगा पालन। जी हाँ, कोरोना गाइडलाइन के बीच बिहार विद्यालय परीक्षा समिति 17 फरवरी से 24 फरवरी तक वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2022 का आयोजन करने जा रहा है। प्रथम पाली साढ़े नौ बजे सुबह से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक होगी एवं द्वितीय पाली दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट से पाँच बजे तक होगी। जिला अधिकारी द्वारा उक्त अधिकारियों को स्वयं भ्रमणशील रहकर सतत निगरानी रखने की तथा विधि व्यवस्था संधारित रखने के सख्त निर्देश दिया गया है। साथ ही सभी स्कूल प्रबंधकों को सख्त निर्देश दिया गया कि परीक्षा के दौरान कोरोना गाइडलाइन का पूरी तरह पालन किया जाए। अगली बड़ी खबर, बिहार के कई इलाकों में बंद हो जाएंगे बोरिंग, जानिए नई योजना के तहत कैसे तय होंगे क्रिटिकल जोन।
जी हाँ, बिहार सरकार की ओर से जल जीवन हरियाली अभियान चलाया जा रहा है, जिसके बाद राज्य में पिछले दो वर्षों में भूजल की स्थिति बेहतर हुई है। बावजूद इसके सभी लोगों को पानी नियमित मिले, इसको लेकर राज्य सरकार एक नई योजना तैयार कर रही है। इसमें वैसे सभी क्षेत्र को चिन्हित किया जाएगा जहां भूजल में लगातार गिरावट हो रही है और उसके बाद वह क्रिटिकल जोन में तब्दील हो गया है। वहां के सरकारी एवं निजी बोरिंग को बंद कर सरकारी जलापूर्ति योजना से पानी पहुंचाया जाएगा। इसको लेकर लघु जल संसाधन ने एक प्रस्ताव तैयार किया है, जिसमें पीएचडी व अन्य विभागों को भी जोड़ा जाएगा। इसकी पूरी तरह से शुरुआत राजगीर से करने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, आरआरबी परीक्षा को लेकर बड़ी खबर। केंद्र सरकार ने अभ्यर्थियों को दे दी है बड़ी राहत। ईडब्ल्यूएस कोटे के परीक्षार्थियों के लिए भी बड़ा फैसला। जी हाँ, रेलवे में नौकरी के लिए आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा देने जा रहे अभ्यर्थियों को केंद्र सरकार ने बड़ी राहत देने का आश्वासन दिया है। केंद्र सरकार ने इस भर्ती परीक्षा में ईडब्ल्यूएस कोटे के अभ्यर्थियों को भी राहत देने का भरोसा दिलाया है। दरअसल कल दिल्ली में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने मुलाकात की थी। मोदी ने
आरआरबी परीक्षा के अभ्यर्थियों की मांग को लेकर रेल मंत्री से लंबी चर्चा की। उसी दौरान मंत्री ने छात्रों को बड़ी राहत देने का भरोसा दिलाया है। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने बताया कि रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से उनके इस मसले पर लंबी चर्चा हुई है। उन्होंने रेल मंत्री को अभ्यर्थियों की परेशानी को बताया है। रेल मंत्री ने उन्हें आश्वासन किया है कि मेडिकल स्टैंडर्ड में बदलाव को वापस लिया जाएगा। वहीं आरआरबी परीक्षा में मेडिकल स्टैंडर्ड वही रहेंगे जो 2019 में जारी किए गए थे।
थे।
इसके अलावा आरआरबी परीक्षा को लेकर ईडब्ल्यूएस कोटे के अभ्यर्थी भी नाराज है। दरअसल बहाली के लिए 2019 में विज्ञापन निकाला गया था। रेलवे भर्ती बोर्ड उसी समय का ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट की मांग कर रहा है। 2019 में ईडब्ल्यूएस के आरक्षण के लिए नया नियम बना था, लिहाजा लोगों को उस वक्त सर्टिफिकेट बनने में परेशानी हो रही थी। छात्रों ने आवेदन करते वक्त ईडब्ल्यूएस कोटा तो भर दिया था, लेकिन सर्टिफिकेट बाद में बनवाया है। अब रेलवे भर्ती बोर्ड के नियमों के मुताबिक 2019 का सर्टिफिकेट नहीं रहने पर अभ्यर्थियों को हटा दिया जाएगा। इससे अभ्यर्थी नाराज थे। पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने बताया कि रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने उन्हें भरोसा दिया है कि 2022 तक निर्गत ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट स्वीकार किए जाएंगे। अगली बड़ी खबर, पटना के आईजीएमएस में अब हर रोज देखे जाएंगे दोगुने मरीज, ओपीडी में कोरोना जांच जरूरी नहीं। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले कम होते ही पटना के बड़े अस्पतालों में इलाज की व्यवस्था धीरे धीरे ही सही पहले की तरह सुचारू होने लगी है। कोरोना संक्रमण कम होने और प्रतिबंधों में ढील के बाद इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में इलाज कराना अब आसान हो गया है। अस्पताल प्रशासन ने हर विभाग में ओपीडी के रजिस्ट्रेशन की संख्या 50 से बढ़ाकर 100 कर दी है। मंगलवार को चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर मनीष मंडल ने यह जानकारी दी है। बुधवार से हर विभाग में 100 नए व पुराने रोगी ऑनलाइन पंजीकरण कराकर ओपीडी में इलाज सकेंगे। आपको बता दें कि ओपीडी में इलाज कराने के पूर्व अब मरीजों की रैपिड एंटीजन किट से कोरोना जांच भी नहीं की जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में तीन एनएच का निर्माण इस साल होगा पूरा। हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, कोइलवर व भोजपुर को मिलेगा फायदा। जी हाँ, राज्य में तीन महत्वपूर्ण एनएच का निर्माण इस साल पूरा होने की संभावना है। इनमें हाजीपुर, मुजफ्फरपुर न्यू बाईपास, कोइलवर, भोजपुर और भोजपुर से बक्सर एनएच शामिल है। इन सड़कों के बन जाने से बिहार के पश्चिमी हिस्से से पटना पहुंचना आसान हो जाएगा। साथ ही हाजीपुर, मुजफ्फरपुर न्यू बाईपास बनने से पटना से दरभंगा, मधुबनी और चंपारण की तरफ आने जाने वालों को आसानी होगी। उन्हें मुजफ्फरपुर शहर के बाहर से ही निकलने का रास्ता मिल जाएगा और मुजफ्फरपुर शहर को भी जाम से राहत मिलेगी। सूत्रों के अनुसार हाजीपुर मुजफ्फरपुर न्यू बाईपास का निर्माण 30 जून 2022 तक पूरा होने की समय सीमा तय कर दी गई है। इसके अलावा कोइलवर भोजपुर और भोजपुर से बक्सर तक फोर लेन एनएच के निर्माण के लिए भी जमीन अधिग्रहण की समस्या दूर हो चुकी है। इन सड़कों का निर्माण दिसंबर 2022 तक पूरा करने की समय सीमा है।
अगली बड़ी खबर, लालू प्रसाद की अध्यक्षता में आरजेडी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक आज, वर्तमान स्थिति पर होगी चर्चा।
चा।
जी हां, आज राजद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होगी। 10 फरवरी को पटना के होटल मौर्या के आलोक समकक्ष में राजद के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक पूर्वाह्न साढ़े ग्यारह बजे से प्रारंभ होगी। राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद की अध्यक्षता में आयोजित राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में पार्टी के अगले सत्र के लिए होने वाले सांगठनिक चुनाव का कार्यक्रम और सघन सदस्यता अभियान की तिथि तय करने के साथ ही राष्ट्रीय निर्वाचन पदाधिकारी और सहायक राष्ट्रीय निर्वाचन पदाधिकारी का चयन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, 26 अप्रैल से होगी सीबीएसई की 10वीं और बाकी टर्म टू परीक्षा, सब्जेक्ट वाइज डेट शीट का ऐलान जल्द। जी हाँ, सीबीएसई ने 10वीं और 12वीं की टर्म टू परीक्षा का तारीख का ऐलान कर दिया है।
जी।
यह परीक्षा 26 अप्रैल से होगी। वहीं सब्जेक्ट वाइज डेट शीट का ऐलान जल्द किया जाएगा। परीक्षा का पैटर्न ठीक वैसा ही रहेगा जैसा कि सैंपल पेपर में दिया गया है। छात्र बोर्ड की वेबसाइट से सैंपल पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में वकीलों को मिली बड़ी राहत, पटना हाईकोर्ट में होगी फिजिकल सुनवाई, मुकदमों में आएगी तेजी। बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले कम होते ही राज्य के हजारों वकीलों को बड़ी राहत मिलने वाली है। ऐसे ही राहत मुकदमेबाजी में फंसे लोगों को मिलने भी लगेगी। दरअसल राज्य के सभी न्यायालयों में जल्द ही कामकाज सामान्य तौर पर शुरू होने की संभावना है। इसकी शुरुआत पटना हाईकोर्ट से हो गई है। हाईकोर्ट में 21 फरवरी से फिजिकल सुनवाई पुनः शुरू होगी। कोरोना की तीसरी लहर के कारण विगत 4 जनवरी से हाईकोर्ट में सुनवाई पूर्ण रूप से ऑनलाइन चल रही थी। इस बार पूर्व की बातें सप्ताह में 4 दिन पूर्ण रूप से फिजिकल सुनवाई की जाएगी और एक दिन वर्चुअल सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के गांव-गांव में कैंप लगाने जा रही है बिजली कंपनी, दूर होगी उपभोक्ताओं की ऐसी शिकायतें। जी हां, राज्य भर के सभी गांव में बिजली कंपनी कैंप लगाएगी। इन कैंप में बिजली बिल की त्रुटियों में सुधार के साथ ही राजस्व संग्रह भी किया जाएगा। उपभोक्ताओं की ज्यादा से ज्यादा सहभागिता के लिए कैंप लगाने की जानकारी प्रत्येक पंचायत के मुखिया, सरपंच और वार्ड पार्षद के माध्यम से लोगों को दी जाएगी। माइक से प्रचार प्रसार भी होगा। ग्रामीण क्षेत्र में समय पर बिल नहीं जाने सहित कई प्रकार की त्रुटियों की बिलिंग व्यवस्था लड़खड़ाई हुई है। प्रत्येक गांव में कम से कम एक दिन कैंप लगाया जाएगा। 31 मार्च तक इस आदेश का पूर्ण रूप से पालन करने का निर्देश दिया गया है। और अंत की बड़ी खबर, टीम इंडिया ने जीती साल की पहली सीरीज, दूसरे वनडे में वेस्टइंडीज को 44 रन से हराया, प्रसिद्ध कृष्णा ने झटके 4 विकेट। जी हाँ, टीम इंडिया ने वेस्टइंडीज को दूसरे वनडे में 44 रन से हराकर तीनों मैचों की सीरीज में 2-0 की अजय बढ़त बना ली है। मैच में वेस्ट इंडीज के सामने 238 रन का टारगेट था, जिसके जवाब में टीम 46 ओवर में एक तिरानवे रन ही बना सके और मुकाबला हार गए। समर बुक्स चौवालीस टॉप स्कोरर रहे। भारत की ओर से प्रसिद्ध कृष्णा के खाते में चार विकेट आए। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में होने वाले एमएलसी चुनाव में कौन सी पार्टी सबसे अधिक सीटें जीतेगी? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।